वहाँ असंभव को भी संभव बनाया जा सकता है भारत का मिशन चंद्रयान नारी शक्ति का भी जीवन्त उदाहरण है इस पूरे मिशन में अनेको विमेन साइंटिस्ट और इंजीनियर्स सीधे तोर पर जुड़ी रही है इनोंने अलग-अलग सिस्टिम्स के प्रोजेक्ट डारेक्टर, प्रोजेक्ट मैनेजर ऐसे कई एहम जिम्मेदारिया सबाली है भारत की बेटियां अब अनन्त समझे जाने वाले अंतरिक्ष को भी चुनावती दे रही हैं किसी देश की बेटियां जब इतनी आकांशी हो जाए तो उसे उस देश को विक्सिद ब हमने इतनी उची उडान इसलिये पूरी की है क्योंकि आज हमारे सपने भी बड़े हैं और हमारे प्रेयास भी बड़े हैं चंद्रियान तीन की सफलता में हमारे वैज्यानिकों के साथ ही दूसरे सेक्टरस की भी ऐहम भूमी का रही है तमाम पार्स और तक्नीकी जरूतों को फुरा करने में कितने ही देश्वासियों ने उगदान दिया है जब सब का प्रयास लगा तो सफरता भी मिली यही चंद्रयान 3 की सबसे बड़ी सफरता है मैं काम ना करता हूँ कि आगे भी हमारा स्पेस सेक्टर सबका प्रयास से ऐसी ही अंगिनत सफरता हैं हासिल करेगा मेरे परिवार जनों सितंबर का महना भारत के सामर्त का साक्षी बनने जा रहा है अगले महने होने जा रही G20 लीडर समिट के लिए भारत पुरी तरफ से तयार है इस आयोजन में भाग लेने के लिए 40 देशों के राष्टाद्यक्ष और अनेग ग्लोबल और्गनेजेसंस राजदानी दिल्ली आ रहे हैं G20 समिट के इतिहास में ये अब तक की सबसे बड़ी भागिदारी होगी अपनी प्रेसिडेंसी के दोरान भारत ने G20 को और ज्यादा इंक्लूजिव फोरम बनाया है भारत के निमंत्रण पर ही आफ्रिकन यूनियन भी G20 से जुड़ी और आफ्रिका के लोगों की आवाज दुनिया के इस अहम प्लेटफर्म तक पहुँची साथियों पिछले साल बाली में भारत को G20 की अत्रिक्स्ता मिलने के बाद से अब तक इतना कुछ हुआ है जो हमें गर्व से भर देता है दिल्ली में बड़े बड़े कारेकर्मों की परंपरा से हट कर हम इसे देश के अलग-अलग शहरों में ले गए देश के साथ शहरों में इससे जुड़ी करीब करीब 200 बैठकों का आयोजन किया गया जी ट्वेंटी डेलिगेट्स जहां भी गए बहां लोगों ने गर्म जोसित हैं का स्वागत किया ये डेलिगेट्स हमारे देश की डाइवर्सिटी देखकर हमारी वाइबरन डेमुकरसी देखकर बहुत ही प्रभावित हुए उन्हें ये भी एसास हुआ कि भारत में कितनी सारी संभावनाए हैं साथियों जी ट्वेंटी की हमारी प्रसिडेंसी पीपल्स प्रसिडेंसी है जिसमें जन भागिदारी की भावना सबसे आगे है जी ट्वेंटी के जो ग्यारए एंगेजमेंट ग्रूप्स थे उनमें एकडेमिया, सिविल सुसाइटी, युवा, महिलाए, हमारे साउसद, एंटरप्रिनर्स और अर्बन एड्मिनिस्ट्रेशन से जुड़े लोगों ने एहम भूमी का निभाई इसे लेकर देश भर में जो आयोजन हो रहे हैं, उनसे किसी न किसी रूप से डेड़ करोड से अधिक लोग जुड़े हैं जन भागीदारी के हमारी स्कोशिस में एक ही नहीं, बलकि दो दो विश्वे रिकॉर्ड भी बन गये हैं वारणसी में हुई G20 क्वीज में आठ सो स्कुलों के सवालाख स्टूडेंट्स की भागीदारी एक नहाया विश्वे रिकॉर्ड बन गया वहीं लंबानी कारिगरों ने भी कमाल कर दिया चार सो पचास कारिगरों ने करीब अठारा सो यूनीक पैचिज का आश्यर जेनक कलेक्शन बनाकर अपने हूनर और क्राफ्ट्मेंट्सिप का परिचे दिया है जी ट्विंटी में आए हर प्रतिनिदी हमारे देश की आर्टिस्टिक डाइवर्सिटी को देख कर भी बहुत हैरान हुए ऐसा ही एक शांदार कारिगरों सूरत में आयुजित किया गया बहां हुए साड़ी वौकाथोन में पंदरा राज्यों की पंदरा हजार महलाओं ने हिस्सा लिया इस कारगम से सूरत की टेक्स्टाइल इंडस्ट्री को तो बढ़ावा मिला ही वोकल फर लोकल को भी बल मिला और लोकल के लिए ग्लोबल होने का रास्ता भी बना स्रीनगर में G20 की बैठक के बाद कश्मीर के परियाटकों की संख्या में भारी बढ़ोत्री देखी जा रही है मैं सभी देशवाश्यों को कहूँगा कि आईए मिलकर G20 के सम्मेलन को सफल बनाए देश का मान बढ़ाए मेरे परिवार जनो मन की बात के एपिसोड में हम अपनी यूआ पीडी के सामर्थकिक चर्चा अक्सर करते रहते हैं आज खेल कुद एक ऐसा क्षेत्र है जहां हमारे यूआ निरंतर नई सफलताय हासिल कर रहे है मैं आज मन की बात में एक ऐसे टूर्नामेंट की बात करूँगा जहां हाली में हमारे खिलाडियों ने देश का पर्चम लहराया है कुछी दिनों पहले चीन में वर्ल यूनिवर्सिटी गेम्स हुए थे इन खेलों में इस बार भारत की बेस्ट एवर परफॉर्मंस रही है हमारे खिलाडियों ने कुल 26 पदक जीते जिन में से 11 गोल मेडल थे आपको यह जानकर अच्छा रगेगा कि 1959 से लेकर अब तक जितने वर्ल यूनिवर्सिटी गेम्स हुए हैं उनमें जीते सभी मेडल्स को जोड़ दे तो भी यह संख्या 18 तक ही पहुंचती है इतने दसकों में सिर्फ 18 जबकि इस बार हमारे खिलाडियों ने 26 मेडल जीत लिये इसलिए वर्ल यूनिवर्सिटी गेम्स में मेडल जीतने वाले कुछ युवां खिलाडी विद्यार थी इस समय फोन लाइन पर मेरे साथ जुड़े हुए हैं मैं सबसे पहले इनके बारे में आपको बता दूँ यूपी की रहने वाली प्रगती ने आर्चरी में मेडल जीता है असम का रहने वाले अमलान ने एथलेटिक्स में मेडल जीता है UP की रहने वाली प्रेंका ने race walk में middle जीता है महराष्टर की रहने वाली अभीदन्या ने shooting में middle जीता है मेरे पहरे बात करके बहुत अच्छा लग रहा है मैं सबसे पहले भारत की उनिवर्सिटीज में से select की गई टीम आप लोगों ने जो भारत का नाम रोशन किया है इसलिए मैं आप सब को बढ़ाई देता हूँ आपने World University Games में अपने प्रदर्शन से हर देशवाजी का सिर गर्व से उंचा कर दिया है तो सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बढ़ाई देता हूँ प्रगेती मैं इस बात्चीत के सुरुवात आप से कर रहा हूँ आप सबसे पहले मुझे बताईए कि दो मेडल जीतने के बाद आप जो मियां से गई तब ये सोचा था क्या और इतना बड़ा वीजे प्राफ्त किया तो मैसुस क्या हो रहा है बहुत प्राउड फील कर दे थी मैं मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि मैं अपने देश का जंड़ा इतना उंचा लहरा के आई हूँ एक बार तो ठीक है गोल्ड फाइट में पहुंचे थे उसको लूज किया था तो रिग्रेट हो रहा था पर दूसरी बार यही था दिमाग में कि अब कुछ हो जाए इसको नीचे नहीं जाने देना है इसको हर हाल में सबसे उच्छा लहरा के ही आना है जब हम फाइट को लास्ट में जीते थे तो वहीं पोडियम पे हम लोग ने बहुत अच्छे से सेलिबरेट किया था वो मोमेंट बहुत अच्छा था इतना प्राउड फील हो रहा था कि मतलब हिसाब नहीं था उसका प्रकेती आपको तो फीजिकली बहुत बड़े प्राउबलम आये थे उसमें साब उभर करके आई ये अपने आप में देश के नौजवानों के लिए बड़ा इंस्पारिंग है क्या हुआ था आपको हमारे साथ अमलान भी है अमलान जरा बताईए है कैसे आपको एतलेटिक के पृति इतनी जाधा रूची कैसे डेवल Eld को बोड़ा था तो मैंने सटाच अचलो था तो पहला जब मैंने स्ट्रीट मीट कहला था हर गया ऊसमें तो हार मुझे अच्छी नहीं लगई तो कैल दो यसे ही दिरे धीरे अभी मज़ा आने लग रहा तो इसे ही मेरा रुखी बढ़ गया अब लान जबाईएए ज्यादा दर प्रक्टिस कहां की ज्यादा पर में हैज़राबाद में प्रक्टिस किया साहिरेडी सर के अंडर फिर उसके बादे विगनी से में शिफ्ट अग तो दर से मेरा प्रोफेशनली स्टार्ट हुआ सर अच्छा हमारे साथ प्रियंका भी है प्रियंका आप 20 किलोमेटर रेस वॉक टीम का हिस्सा थी सारा देश आज आपको सुन रहा है और वेई स्पोर्ट के बारे में जानना चाहते हैं आप यह बताईए कि इसके लिए किस तर ह inflam Арmaner तो भी वहमेशनली कार्व मुषट किए तौर मसे आप रूम जीटना ही सब बढ़िया है मैं तो सब को बताते हूं कि आप मतलब इतना मोटिवेट करते हैं हम लोग को सच में सर बहुत अच्छा लग रहा है कि वर्ल्ड इन्युवस्टी जैसे खेल्स को इंडिया में इतना पूछा भी नहीं जाता है लेकिन अब इतना सपोर्ट मिला ना इस गेम मे मतलब हम ट्वीट भी देख रहे हैं कि हर कोई ट्वीट कर रहा है कि हमने इतने मैडल जीते हैं तो अप इस सब रहा है कि ओलम्पिक्स की तरह इसको भी इतना बढ़ावा मिल रहा है चलिए प्रियंका मेरी तरफ से बढ़ाई है आपने बड़ा नाम रोशन किया है आईए हम अभी दन्या से बात करते हैं नमस्ते सर बताईगे अपने विशे में सर मैं प्रापर कॉलापूर महाराष्टर से हूँ मैं शूटिंग में 25 मिटर स्पोर्ट पिस्टल और 10 मिटर एड़ पिस्टल दोनों इवेंट करती हूँ मेरे माता पिता दोनों एक हाई स्कूल टीचर है तो मैंने 2015 में शूटिंग स्टार्ट किया जब मैंने शूटिंग स्टार्ट किया तब उधर कुलापूर में उतनी फैसिलिटीज नहीं मिलती थी बस से ट्रावल करके पेडवडगा उसे कुलापूर जाने के लिए डेट गंटा लगता है तो वापस आने के लिए डेट गंटा और चार गंटे के ट्रेनिंग तो ऐसे 6-7 गंटे तो आने जाने में और ट्रेनिंग में जाते थे तो मेरी स्कूल भी मिस होती थी तो फिर ममी पापा ने बोला कि बेटा एक काम करो हम आपको साइटेड संडे को लेके जाएंगे शूटिंग रेंज के लिए और बाकी टाइम आप दूसरे गेम्स करो तो मैं बहुत सारे गेम्स कर दी थी बच्पन में क्योंकि मेरे ममी पापा को दोनों को खेल में काफी रूची थी लेकिन वो कुछ कर नहीं पाया फाइनेंशल सपोर्ट उतना नहीं था और उतनी जानकारी भी नहीं थी इसलिए मेरी माता जी का बड़ा सपना था कि देश को रिप्रेजेंट करना चाहिए और फिर देश के लिए मेडल भी जीतना चाहिए तो मैं उनकी ड्रीम कम्रेट करने के लिए बच्पन से काफी खेल कुद में रूची लेती थी और फिर मैंने ताइकॉंदो भी किया है उसमें भी ब्लैक बेल्ट हूँ और बॉक्सिंग, जुदो और फेंसिंग और डिसकस थ्रो इसे बहुत सारे गेम करके फिर मैं 2015 में शूटिंग में आ गगी फिर दो-तीन साल मैंने बहुत स्ट्रगल किया और फिर्स ताइम मेरा युनिवर्सिटी चैंपियंशिप के लिए मलेशिया सेलेक्शन हो गया और उसमें मेरा ब्रॉंज मेडल आया तो उदर से अक्चुली मुझे पुष मिला फिर मेरे स्कूल ने मेरे लिए एक शूटिंग रेंज बनवाई फिर मैं उदर ट्रेनिंग करती थी और फिर उन्होंने मुझे पूने बेज दिया ट्रेनिंग करने के लिए तो यहाँ पे गगन नारंग स्पोर्ट्स फांडेशन है गन फर ग्लोरी तो मैं उसी के अंडर ट्रेनिंग कर रही हूँ अभी गगन सर ने मुझे काफी सपोर्ट किया और मेरे गेम के लिए बढ़ावा दिया अज़ आप चारों मद से कुछ कहना चाहते हो तो मैं सुनना चाहूंगा प्रगती हो, अमलान हो, प्रियंका हो, अभिधन्या हो आप सब मेरे साथ जुड़े हुए है तो कुछ कहना चाहते हैं तो मैं जुरूर सुनूंगा पर मेरा एक सवाल है सर जी आपको सबसे अच्छा स्पोर्ट कौन सा लगता है सर खेल की दुनिया में भारत को बहुत खिलना चाहिए और इसलिए मैं इन चीज़ों को बहुत बढ़ावा दे रहा हूँ लेकिन होकी, फुटबॉल, कबड़ी, खोखो यह हमारी धरती से जुड़े हुए खेल है इसमें तो हमने कभी पीशे ने रहना चाहिए और मैं देख रहा हूँ कि आर्चरी में हमारे लोग अच्छा कर रहे हैं, शूटिंग में अच्छा कर रहे हैं और दूसरा मैं देख रहा हूँ कि हमारे यूथ में और इवन परिवारों में भी खेल के परतिय पहले जो भाव था वो नहीं है पहले तो बच्चा खेलने जाता तो रोकते थे, अब बहुत बड़ा बड़ा है और आप लोगों ने जो सकसेस लेते आ रहे हैं, वो सभी परिवारों को मोटिवेट करती हैं, हर खेल में जहां भी हमारे बच्चे जा रहे हैं, कुछ नो कुछ देश के लिए करके आते हैं, औ बताई जाती हैं, और स्कूल, कॉलेज में चर्चा में भी रहती हैं, चलिए मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरी तरफ से आप सब को बहुत-बहुत बढ़ाई, बहुत सुका मनाएं, बहुत-बहुत धन्यवाज जी, नौश्कार, मेरे परिवार जनों, इस बार 15 अगस्त के दोरान, देश ने सब का प्रयास का सामर्थ देखा, सभी देश वाजचियों के प्रयास ने हर गर तिरंगा भियान को वास्तों में हर मन तिरंगा भियान बना दिया, इस अभियान के दोरान कई रिकॉर्ड भी बने, देश वाजचियों ने करोणों की संख्या में खरीदे डेड़ लाग पोस्ट आफिसेस के जरी है करीब डेड़ करोड तिरंगे बेचे गए इससे हमारे कामगारों की बुनकरों की और खासकर महिलाओं की सेंकडों करोड रुपिय का आई भी हुई है तिरंगे के साथ सेलफी पोस्ट करने में भी इस बार देश वास्यों नाया रिकॉर्ड बना दिया पिछले साल पंदरा अगस्तक करीब पांच करोड देश वास्यों ने तिरंगे के साथ सेलफी पोस्ट की थी इस सान ये संख्या दस करोड को भी पार कर गई साथियों इस समय देश में मेरी माटी मेरा देश देश भक्ति की भावना को उजाल कर करने वारा अभियान जोरो पर है सितंबर के महने में देश के गाउं गाउं में हर घर से मिट्टी जमा करने का भियान चलेगा देश की पवित्र मिट्टी हजारों अमरित कलस में जमा की जाएगी अक्तूबर के अंत में हजारों अमरित कलस यात्रा के साथ देश की राजदनी दिल्ली पहुचेंगे इस मिट्टी से ही दिल्ली में अमरित वाटिका का निर्मान होगा मुझे विश्वास है हर देश्वासी का प्रयास इस अभियान को भी सफल बनाएगा मेरे परिवार जनों इस बार मुझे कई पत्र संस्कृत भाषा में मिले हैं इसकी वज़े ये हैं कि सावन मास की पुर्णिमा इस तिथी को विश्वास संस्कृत दिवस मनाया जाता है सरवेव्य विश्वास संस्कृत दिवसस्य हार्द्य शुकामना आप सभी को विश्वास संस्कृत दिवस की बहुत बहुत बधाई हम सब जानते हैं कि संस्कृत दुनिया की सबसे प्राचिन भाषाओं में से एक है इसे कई आधुनिक भाषाओं की जन्री भी कहा जाता है संस्कृत अपनी प्राचिनता के साथ साथ अपनी वेग्णानिक्ता और व्याकरण के लिए भी जानी जाती है भारत का कितना ही प्राचिन ज्यान हजारों वर्षों तक संस्कृत भाषा में ही समरक्षित किया गया है योग, अविर्वेट और फिलोसपी जैसे विश्यों पर रिसर्च करने वाले लोग अब जादा से जादा संस्कृत सिख रहे हैं कई समस्तान भी इस दिशा में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जैसे कि संस्कृत प्रमोशन फांडेशन, संस्कृत फर योग, संस्कृत फर आयरुवेद और संस्कृत फर बुद्धिजम जैसे कई कूर्सिस करवाता है संस्कृत भारती लोगों को संस्कृत सिखाने का अभ्यान चलाती है इसमें आप 10 दिन के संस्कृत संभाषन शिवीर में भाग ले सकते हैं मुझे खुशी है कि आज लोगों में संस्कृत को लेकर जागरुकता और गर्व का भाव बढ़ा है इसके पीछे बीते वर्षों में देश का विशेश योगदान भी है जैसे तीन संस्कृत डिम्न उनिवर्सिटीज को 2020 में सेंट्रल उनिवर्सिटीज बनाया रहा अलग-अलग शहरों में संस्कृत विश्वे विद्यालें के कई कॉलेज और संस्तान भी चल रहे है IIT और IIM जैसे संस्तानों में संस्कृत केंद्र काफी पॉपिलर हो रहे है साथियों अक्सर आपने एक बात जरूर अनुभव की होगी जडों से जूडने की हमारी संस्कृती से जूडने की हमारी परंपरा का बहुत बड़ा ससक्त माध्यम होती है हमारी मात्रू भाषा जब हम अपनी मात्रू भाषा से जूडते हैं तो हम सहज रुप से अपनी संस्कृती से जूड़ जाते हैं अपने संस्कारों से जूड़ जाते हैं अपनी परंपरा से जूड़ जाते हैं अपने चीर पुरातन भव्य वैभव से जूड़ जाते हैं ऐसे ही भारत की एक और मात्रु भाषा है गवरोव शाली तेलुगु भाषा 29 अगस्त तेलुगु दिवस मनाया जाएगा अंद्री की तेलुगु भाषा दिनोत्सव शुभा कांख्षलू आप सभी को तेलुगु दिवस की बहुत बहुत बधाई तेलुगु भाषा के साहित्य और विरासत में भारतिय संस्कृति के कई अनमोल रत्न छिपे हैं तेलुगु की इस विरासत का लाब पूरे देश को मिले इसके लिए कई प्रहास भी किये जा रहे हैं मेरे परिवार जनो मन की बात के कई एपिसोर्स में हमने टूरिजम पर बात की है चीजों या स्थानों को साक्षात खुद देखना समझना और कुछ पल उनको जीना एक अलग ही अनुहों देता है कोई समंदर का कितना ही वर्णन कर दे लेकिर हम समंदर को देखे बिना उसकी विशालता महसूस नहीं कर सकते कोई हिमाले का कितना ही वर्णन कर दे लेकिर हम हिमाले को देखे बिना उसकी सुन्दरता का आकलन नहीं कर सकते इसलिए ही मैं अक्सर आप सभी से ही आग्रह करता हूँ कि जब मोका मिले हमें अपने देश की ब्यूटी अपने देश की डाइवर्सिटी उसे जरूर देखने जाना चाहिए अक्सर हम एक और बात भी देखते हैं हम बेले ही दुनिया का कोना कोना चान ले लेकिन अपने ही शहर या राज की कई बहतरीन जगों और चीजों से अंजान होते हैं